श्री नाज्य गुरुजी गॉला गादेश, माभगवती गॉला गादेश, श्राची वाले भाहिरब बाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश आदेश, दिव्यनेत्र दिव्यचक्षू, मतलब सुनने की शक्ति वो जो अनसुना हो, जिसे आप अपने इंद्रियों से ना सुन सके, और देखनी की शक्ति उनकी जिनको आपको देखना वर्जित है, ठीक है, इसको कहते है दिव्यचक्षू, दिव्यनेत्र, दिव्यद्रिष्टी, ठीक, साधक बड़े ललाहित रहते हैं, दिव्यद्रिष्टी के रिए, मैं ये साधना आपको बता रहा हूं, जैसे ही आपको ये साधना मिलेगी, आप में 90% लोग इसको करोगे, मुझे पत रहा हूं, तो मेरे पास एक बहुत ही गंभीर साधक का फोन है, उन्होंने कहा कि शायद ये साधना लोग ना समाल पाएं, तो इस साधना को देने से पहले हैं, ये साधना करमवद होता है, ऐसा नहीं है कि एक साधना में आपको दिव्यद्रिष्टी मिल जाती है, लेकिन य तो आप ये समझो कि उस साधक ने ऐसा क्यों बोला कि दिव्यद्रिष्टी वाली साधना को सब नहीं समाल पाएंगे, आपने देखा होगा, सुना होगा, मिले होंगे ऐसे साधकों से, जो की थोड़ा पागल जैसे हो जाते हैं, ठीक है, मैं तो अच्छे अच्छे जो कॉमर्शल गुरु हैं भारत के, उनके ऐसे शीष्यों से मैं मिल चुका हूँ, जिनको उन लोगों ने साधना कराया, अब वो पागल से घुमे फिर रहे हैं, क्यों घुमे फिर रहे हैं, एक महिला थी, उडिशा से थी, दिल्ली में रहती थी, उसके साथ क्या समस्या थी, क कि वो अपने गुरु के साथ रहके उसने एक साधना करी, साधना में गुरु उसको पिछले जनम में ले गए, अब क्या होता कि इनका मास लेवल पर साधना होता है, कि एक व्यक्ति के साथ तो वो साधना करते नहीं, वो पूरा एक गुरुप को बेठा के साधना करवाते है उसमें क्या हुआ कि जब वो औरत अपने पूर जनम से इस जनम में आ रही थी, तो एक आत्मा उसके साथ उस जनम के लग गई, अब उसको वो आत्मा दिखाई देती थी, क्योंकि द्वार तो गुरू ने खोल दिया था, लेकिन गुरू के हिसाब से द्वारबंद हो गया, ल वो आई हमारे पास, उसने बताया कि वो ऐसे इसे पिछले जनम में गई थी, उसको इतनी सारी शक्तिया दिखी, उसमें से एक विद्वा शक्ति थी, जो उसके साथ उलगे, वो हमेशा उसको दिखाई देती है, तो जब आप दिव्य दृष्टी खोलते हैं तो हमारे मन पे हमारे इंद्रियों पे प्रतिबंद लगाया गया, क्यों प्रतिबंद लगाया गया, क्योंकि कुछ ऐसी शक्तिया हैं जिसे हमें नहीं देखना चाहिए, या कुछ ऐसी शक्तिया हैं जो कि अपने दुनिया में रहती है, जैसे आप इस प्रिजवी पर रह रह रहे हो, मैंन मेटाफिजिक्स में और सबका पर्मेंटेशन कॉम्मिनेशन एक अलग युनिवर्स बनाता है तो इस युनिवर्स का जो त्री डामेशनल हमारे युनिवर्स है इसके लोग किसी और युनिवर्स के लोग को नहीं देख सकते और बहुत सारे ऐसे जीव आत्मा हमारी इस धर्त पर चलते हैं जो की हमें नहीं दिखाए देते जो जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया था अगर आपको ध्यान में हो कि एक कच्वा उसके आग का शटर स्पीड इतना कम होता है कि वह तेज उड़ती हुई मधुमक्खी को नहीं देख सकता है अगर एक मधुमक्खी उ आपको रोखती हैं इंटर डायमेंशनल अक्टिविटीज देखने से या आपके डायमेंशन में जो ऐसी चीजें हैं उनको जो देखने से रोखती है वह आपको दिखने शुरू हो जाती है यह एक प्रक्रिया है जिससे यह होगा आपके बंधन धीरे-धीरे खुलने लगे यह पहली साधना मैं इसलिए दे रहा हूं ताकि आप लोग खुद को आग सको आप लोग खुद को तौल सको कि आप यह साधना को करने के लायक होगे नहीं या सक्षम होगे नहीं इसके बाद मैं दूसरी साधना दूंगा देखो इस साधना में के दूसरे जरण में आपको तो एक वस्तू लगेगे बहुत ही विशिष तांत्री वस्तू लगेगी उसका जब आप प्रयोग करेंगे तो सारी तरफ दिशाएं खुल जाएंगी मतलब जिस समय आप इस मन से बैठोगे कि आप मुझे चीजे दिखने ही जुरू हो जाए आपके चारों तरफ एक अलग द लोगों को समाल चको अभी मैं पहला मंत्र दे रहा हूं यह मंत्र पढ़के आप जो है आवान करेंगे महादेव का देखे यह जो दिवि शक्ति दिविद्रिष्टि आपको दो ही शक्तियां दे सकती हैं चाहे तो महाकाल या महाकाली ठीक है आज जो हम लोग शक्ति की बात कर रहे हैं तो वह महाकाल है सबसे पहले आपको महाकाल को प्रणाम करके और उसके बाद जो मैं अभी मंत स्क्रीन पर आ रहा है, इस मंत्र से महाकाल को प्रणाम करेंगे, उनको जितने तरीके के तरीके से आप प्रसन न कर सकते हैं, उतने तरीकी की चीजे चढ़ाएंगे, और उसके बाद अभी जो दूसरा मंत्र आएगा, उस दूसरे मंत्र का आपको 27 बार जाब मत करिएगा 2 कि इसका तरीका क्या है करने का अगर आपके गर में शिवलिंग को ऐगर जागुरित आवस्त्ता बहुत बढ़ह बात है उसके सामने बैठिगा और उसके बाद उनके आमने धूप जलाईएगा दीब जलाईएगा नवेद लगाईएगा फुष पे चड़ाईएगा धदूरा चड़ाईगा जितने तरीके से आप महादेव को खुश कर सकते उतने तरीके से खुश करिएगा लेकिए शिवलिंग अगर मंदर में आप करे रहा है तो और अची ब पैठाईएगा मत उनको हमेशा हिलाते डूलाते रहना चाहिए तो जब आप ये पूजा करने के लिए महादेव की पूजा के लिए जब आप बैठियेगा तो एक तो अपना जो मंत्र है वम्तत पुर्शाए विद्महे महादेवाए दीमाई तन्नोर उद्रा प्रचोदया आकाशे ताड़का लिंगम पाताले हटिके श्रमृत्युलों के महाकालम सर्व लिंगम नमुस्थुते अईसा जो है जो प्रणाम है महादेव का उस मुद्रा को बनाकर प्रणाम कर लीजिएगा उसके दीप और पंशे को कर सब्द करिएगा उसके बैठ जाएगा आसन वा आप जब थोड़ी दिरू शिवलिंग को देखते हुए बैठिएगा तो आप साधक वर्ग से हैं तो आपको तुरंत में आदेश होगा यह मतलब कोई आप लोगों लग रहों कि आदेश कैसे होता है आपको ऐसा एक चाहे तो मन में भाव आएगा या फिर आपको सुनाई अच्छे साधा कि उनको कान में सुनाई देगा कि अब आप जाप शुरू कर दीजिये ठीक है जब तक वो नहीं आपके कान में बोले जाएगा तब तक आप जाप शुरू नहीं किजएगा आप आवाहन करके आवहन करके बैटे रहेगा आपको जैसे भाव आएगा उसके बाद आप इसका जाब शुरू किजिएगा जाब कित्ता करना 27 करना है यह नहीं कि मंत्र बहुत अच्छा लग रहा पोजिए मैं 108 कर लो क्या एक हजार आठ कर लूगा कर लो लेकिन उसके बाद आप अपने खुद के लिए जिमेदार होगा क्योंकि यह मंत्र पारफुल और यह दिरे दिमेंशन खोलता है तो यह भी समझ लो कि आप जब इससे अपना डाइमेंशन खोलोगे तो बहुत तरह की शक्ति आपके आसपस दिखाई देंगी तो डरने का बात अकने बंदन मांते आपने पास शरीर बंदन मंदर लेंग पने मंद रहें आपने पास अतरागय मंद्रों का करते रहीं और मसत रहे так इस तंत्र के अगले क्रम में हमें एक जानवर की हटी लगती है ठीक है और एक दीपक लगता है इन दोनों के साथ जब हम कुछ उपयोग करेंगे यह उपयोग ग्रेस्ट भी कर पाएंगे तो उससे जो बाइप्रोडक्ट बनेगा वो अपने साथ रखना होता है और इस मंत्र के साथ जब उसका प्रयोग करेंगे तो सारी सारी निशायित खुल जाएंगे लेकन पहले चरन में और पबलिक में उसभस्तू का ग्यान देना उसके साथ अस मंत्र शायद जैसे मेरे सादक भाई ने फोन करके बताए कि अहितकारी हो जागा कि लोग पागल हो जाते हैं वह था इनको इनको अलुसिनेशन हो रहा है इनको सुनाई दे रहा है तो इनको audio कुछ गंद आरा है तो इनको और फैक्टरी मैंनेफ्स्टेशन ड़ें को इसा ही सब लोग आप लोगों को मतला पागल समझने लगें अधर में करने अपने पहला चरान आप लोग कर लीजे दूसरा चरन मैं आप लोगों को फिर बताऊंगा आज के लिए इतन ही कल मैं महातार बावाजी का मंत्र आप लोगों को दूँगा मैंने अपनी साधना का शुरुवात वहीं से किया था तो आप लोग के वीडियो के लिए जरूर इंतदर करें एक बात और आप लोग जो मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहा है सिर्फ देख के चले जाता है आप लोगों से अब बेसिक साधना सिखा रहा है अब बेसिक साधना है अभी लोगों को नहीं आती है आप मेरे उस पेड गुरुप से जुड़ जाईए इंपो प्रेतों में इंट्रेस्ट है वो मेरी किताब है एंडूप पर प्रनॉर्मल एंबेसिकेटर वो खरीच सकते हैं और मुझसे सब्सक्राइब करने के लिए और आप मुझसे बात करेंगे उम्मीद करता हूं आज के वीडियो के बाद अगले पैतालीस दिन में हमारे पास कुछ ऐसे जरूर साधक होगी जिनके जो है नयन चक्षित पुले होगा आप सभी बादेश आदेश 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 अलाग खा चाहँ चाहँ आप